भारत में कई ऐसे राज हैं जो विज्ञान के लिए भी किसी अभूज पहली से कम नहीं है। इन्हें बहुत मजभूती से बनाया जाता है। पहले लगडी और अब सिमेंट के प्लेटफोर्म में मोटे लोही की क्लिप से इन्हें चोड़ा जाता है। ताकि एक दूसर से मिल ना जाएं। लेकिन अगर पट्रियां खुद आपस में चिपक जाएं और अपने आप ही अलग हो जाएं तो क्या आप यकीन करेंगे। शायद नहीं लेकिन आज आपका ये ब्रंट तूट जाएंगा जवाब देश की इस रहस्य में जगे के बारे में जानेंगे। जहारोज सुबह पट्रियां अपने आप एक दूसरे से चिपक जाती है और दो पहरबाद ये खुद बखुद अलग भी हो जाती है। जिसमें विज्ञान को भी हैरत में डाल दिया है। तो आपको लेज चलते हैं इस रहस्य में सफर पर। ये रहस्य में जगें जहारकंड के हजारी बाग पर कागना रूट पर बसें लोहर या टांट गाउं की हैं। यहां से गुदरने वाली रेल लाइन पर हर रोज एक प्राक्रतिक चमतकार होता है। जहां हरत अंगे इस तरीके से रोज सुबा आट बजे ही रेल की पट्रे एक दूसरे से चिपकने लगती है। करीब तीन गंटे में यह पट्रे आपस में पूरे तरह से चुड़ जाती है। लेकिन चौकाने वाला वाक्या तब होता है। जब दोपहर तीन बसते ही पट्रे अपने आप एक दूसरे से दूर होने लगती है। पट्रियों के जुड़ने की यह प्रिक्रिया 15 से 20 मेटर के लंबाई में ही होती है। पट्रियों के देखरे करने वाले करमचारियों कहना है कि यह बहत अजीब और गरीब है जिसे रोकने के लिए पट्रियों के पीच मोटी लगडी फसाई गई। लेकिन खिचाव इतना जबदस्त कि सिमेंट के प्लेटफॉर्म में मोटे लोहे की किलिप से कसी हुई पट्रियां किलिप और फसी मोटी लगडी को तोड़ कर भी एक दूसरे से चपक जाती है। इसी वज़े से इस रूट पर अभी तक ट्रेनों की आवाजा ही नहीं हो सकी है। को भी नहीं। ऐसे ही उपरेटरियों के चिपकने को क्या कहा जाए। कुछ चमतकार या फिर कोई रहसे।